Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Diane 35 Tablet के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल महिलाओं से जुड़ी काफ़ी तरह के रोगों को दूर करने के लिए इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Diane 35 mg tablet के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या वर्क है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Diane 35 mg tablet के बारे में, जो कि 21 टैबलेट की पैकिंग होती है, बायर कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। 320 से 330 रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं इसमें क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें दो इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है, Cyproterone Acetate और Ethinylestradiol, जो कि दो इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशनों से मिलकर बनाया गया है मेडिसिन है, जो कि इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का काफ़ी अच्छा बेनिफिशियल प्रॉब्लम्स को दूर करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो बात करते हैं कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स को दूर करता है। तो साइप्रोटेरोन जो कि एक तरीके का हार्मोनल क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रासेप्शन के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है, गर्भ निरोधक के रूप में इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इस कॉम्बिनेशन का इसके अलावा प्रोस्टेट कैंसर में इस्तेमाल करते हैं, इसके अलावा प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ हाइपर सेक्सुअलिटी, जो कि सेक्स एक्टिविटी के प्रति बहुत ज़्यादा लगाव होने की समस्या होती है, तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हर्सुटिज़्म में इसे इस्तेमाल किया जाता है, जो कि महिलाओं में, जो कि पुरुषों के मुकाबले, जैसे कि पुरुषों के दाढ़ी आने की समस्या होती है, दाढ़ी आती है, तो उसी प्रकार से महिलाओं में भी दाढ़ी आने की प्रॉब्लम बन जाती है। इसके साथ ही साथ छाती पे बाल आना, जिस प्रकार पुरुषों के बाल आते हैं फेस पे, उसी प्रकार महिलाओं के भी इस तरीके की समस्या देखने को मिलती है। फेस पे बाल आता है, छाती पे बाल आती हैं, तो उन सभी पर्पज़ों में भी इसे डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। यह कॉम्बिनेशन इन सभी पर्पज़ों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है साइप्रोटेरोन। इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है Ethinylestradiol. Ethinylestradiol जो कि एक तरह का सिंथेटिक एस्ट्रोजन हार्मोन है, जो कि इसका इस्तेमाल मेनोपॉजल हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी में करते हैं। इसके साथ ही साथ पोस्ट मेनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस के प्रॉब्लम्स में भी इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ ब्रेस्ट और प्रोस्टेटिक कैंसर्स में भी इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल गर्भ निरोधक के पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो यह इन सभी पर्पज़ों में इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही साथ डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार भी इस दवा को किसी भी प्रॉब्लम में लिखते हैं। तो यही था इसके फ़ायदे के बारे में। बात करें इसकी क्या डोज है, तो डोज इसकी डिपेंड करती है कि आपकी हेल्थ की कंडीशन क्या है, आपका वेट क्या है, आपकी किस प्रॉब्लम में इस मेडिसिन को ले रहे हैं, इन सभी पे डिपेंड करता है कि आपको क्या डोज होनी चाहिए।
नॉर्मली इसे गर्भ निरोधक के पर्पज़ में इसे इस्तेमाल किया जाता है, जो कि प्रेगनेंसी न होने के लिए यूज़ किए जाने वाले पेशेंट्स में इसे पीरियड्स के तीसरे से पाँचवें दिन से इस टैबलेट को 21 दिन रेगुलर दिए जाने के लिए इस मेडिसिन को डोज का कंफर्मेशन होता है। फिर भी आप यह एक तरीका से ड्यूल एच ड्रग्स है, जो कि डॉक्टर की रेख देख विदाउट सलाह के इस दवा को इस्तेमाल नहीं किया जाता है, तो इसका डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर की सलाह और रेख देख में ही करें। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, kidney patient, liver के पेशेंट। अगर आपको किसी भी तरह कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी पर्पज़ों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। बात करें क्या साइड इफेक्ट हो सकता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल से इस पर वॉमिटिंग, सर में दर्द, बहुत ज़्यादा मुँह सूखना, भूख नहीं लगना, बहुत ज़्यादा पसीना आना, इस तरीके के आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो यही था Diane 35 M G tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.